नमस्ते विजिस गीतु हिर्पुरी विजा के लिए अगर आपका डीटॉप बड्र एक है दस है उनीस या फिर अठाइस है तो यह वीडियो आपके लिए है और इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि आपको कौनसी चीजी गिफ्ट करनी चाहिए दिवाली में न.बर 1 यह जो रोलिंप नानित होता है सूर्या, तो सूर्या की जाउनगते हैं जो न Dingen गोल्ड एक हुटते है, यह पो लोगों मुझे हम सूर्या एक है उर गोल्डे हैं तो आप आपके सूर्या एकले नंबर एक के लोगों को कुछ भी सूर्या से कनेक्टिद सूर्या की प्रतिमा, फरih 17 बोट ऐसकस अंतीज किसे आपको गिफ्ट नहीं करने चाहिए इसोर्या का पावर कम हो जाता है सूर्या आपको एनर्जी देता है सुर्य आपको नेम, फेम, गवर्मेंट, फेवर्स, पिताजी से अच्छा संबंद देता है, तो यह सब चीजों में कम हो जाएंगे, आप अगर आप गोल्ड से चीजे देंगे तो, या गोल्ड इन कलर चीजे देंगे, गिफ्ट में, आपको जो आपके एनिमी प्लानेट्स ह होते हैं, एक होता है शुक्र और एक होता है शनी, अगर नमबर एक वालों को relationship issues है, वो शुक्र की वज़े से है, तो आपको शुक्र के पावर को कम करना होता है, उसके लिए आप यह सफेद कलर क्रिस्टल के, जिसको स्पाटिक भी बोलते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख स करते हैं, यह स्पाटिक का श्री अंत्र है, स्पाटिक के गनेश है, लक्षमी है, सरस्वती है, और टॉटोईज है, तो ऐसे सफेद चीजे या क्रिस्टल से connected कोई भी चीजें देने से, आपका जो एनीमी प्लानेट है, शुक्र उसका effect कम होता है, आपके खर्चे कम होते है और आपका relationship अच्छा होता है, अगर आपके life में बहुत अर्चनी आ रही है, तो वो आपके दूसरे एनीमी प्लानेट के वज़े से है, जो है शनी, तो शनी का power कम करने के लिए आप काले कलर की चीजें, जैसे ब्लैक तुरमलीन है, उसका pendant है, या ब्लैक तुरमलीन का heart है, या फिर ब्लैक तुरमलीन का ball है, या फिर ब्लैक तुरमलीन का pyramid है, ऐसे ब्लैक कलर के चीजें आप देने से आपका शनी प्लानेट भी होता है, तो आपके life में अर्चने, मुसीबते, delays कम होते हैं, जिसको आप gift देंगे उनको रुकसान भी होगा, उनका शुक्र positive होगा, तो number one वालों को ये चीजें आपको gift नहीं करनी है, दूसरे numbers को आप ये चीजें gift कर सकते हैं, thank you